हेलो गाइस, लास्ट एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें वांग दिखाया जाता है जिसको प्रोफेसर ने बुलाया होता है। वो उसे बता रहे होते हैं कि तुम्हारा रिजल्ट इतना अच्छा नहीं है तो मुझे नहीं लगता कि तुम्हें इस बार सर्टिफिकेट या तुम्हें ग्रेजुएट कर दिया जाएगा। अब ये सुनकर तो वांग कहने लगता है कि क्या मतलब, तो सर कहते हैं कि या तो अपना रिजल्ट अच्छा कर लो या एक साल ग्रेजुएट करना भूल जाओ, क्योंकि तुम्हारा एक साल में होना नामुमकिन है। वांग तो कह रहा होता है कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, जबकि सर उसे कहने लगते हैं कि जाओ फिर अभी पढ़ो, एग्जाम में अच्छे नंबर लेकर आना और आगे जो एक टेस्ट होगा उसमें भी अच्छे नंबर ले लेना, फिर हम तुम्हें एक अच्छा सर्टिफिकेट दे देंगे। अब यहाँ से उदास होकर वांग तो वापस जा रहा होता है, पर जाते हुए जब सॉन्ग से बात कर रहा होता तो उसे बताता है कि मेरा इस साल ग्रेजुएट होना मुश्किल है। तो वह कहने लगता है कि ऐसा कैसे हो सकता है। इस तरह की और भी बातें चल रही होती, इन्हीं बातों में इनकी आपस में लड़ाई हो जाती है, जिसमें वांग तो उसकी कॉल कट कर देता है। अब वो बात करते करते शेन की शॉप के पास पहुंच गया था, जहाँ पहुंचने पर उसे पता लगता है कि ये शॉप यहाँ से हटा दी जाएगी। ये सुनने के बाद तो वो सैड हो जाता है। अब वांग एक शॉप में दिखाया जाता है जहाँ पर बैठकर वो ड्रिंक्स पर ड्रिंक किया जा रहा होता है। तभी उसके पास लिन आ जाती है। लिन को देखकर वो कहने लगता है कि तुम आ गई, मुझे तो लगा था कि तुमने भी नहीं आना। तो वह कहने लगती है कि तुमने बुलाया था ना तो मैं आ गई। अब लिन उससे कुछ अपनी बात करती इससे पहले ही वहाँ कहने लगता है कि मैंने सभी को यहाँ पर बुलाया था, पर देखो कोई भी नहीं आया, सबको बस अपनी अपनी पड़ी हुई है, देखना सभी ग्रेजुएट हो जाएंगे, एक मैंने नहीं होना। और मैंने यहाँ पर भला किस लिए सबको बुलाया था, क्योंकि पता लगा है कि शन की शॉप को खत्म कर दिया जाएगा, इसलिए मैंने सबको यहाँ पर बुलाया क्योंकि हमारे पास ट्वेंटी फोर डेज का टाइम है। तब कितना अच्छा लगता था हम जब स्कूल में होते थे। मैं तो अपनी स्कूल लाइफ में दोबारा से जाना चाहता हूँ, कम से कम हम साथ में बैठा तो करते थे ना, साथ में बैठकर खाया भी करते थे, कितना मजा आता था। अब लिन तो बस उसकी बातें सुनने के बाद जैसे ही मोबाइल पकड़ते तो वहाँ कहने लगता है कि क्या तुम किसी को कॉल करने लगी हो या उन्हें मैसेज करके बताने लगी। तो वो कहने लगती है कि नहीं नहीं, मैं तो अपनी फ्रेंड को बता रही थी कि मैं कहाँ पर हूँ। पर वो अपना मोबाइल वापस से रख देती है और वांग की सारी बात सुन रही होती है। अब वांग ने सैड होकर इतनी ज्यादा ड्रिंक कर ली थी और वहीं पर गिर जाता है। लिन तो उसे उठाने लगती है। लिन जब वापस अपने डॉम की तरफ जा रही होती है तो उसको शन की कॉल आती है। शन उसे पूछा होता है कि तुम कहाँ पर हो, कहीं बाहर तो नहीं हो, मैंने तुमसे मिलना है। पर वो कहती है कि नहीं, मैं डॉम में पहुंच चुकी हूँ। अब वो शन को सारी वांग की बात बता देती है कि उसने आज क्यों बुलाया था, क्योंकि हमारी जो शॉप है सिल्वर शॉप वो गिरा दी जाएगी, इसलिए उसने बुलाया, पर वहाँ पर तो कोई भी नहीं आया, बस मैं गई थी। अब ये बातें सुनने के बाद नेक्स्ट शन सॉन्ग को लेकर वांग से मिलने के लिए पहुंच जाता है। वांग तो उनकी कॉल भी अटेंड नहीं कर रहा होता, जबकि सॉन्ग उसे रोक लेता है। पर वो कह रहा होता है कि मैंने तुम लोगों से कोई भी बात नहीं करनी, ना ही मैं तुम लोगों से नाराज हूँ। ये कहकर जब जाने लगता है तो सॉन्ग उसको नहीं जाने देता और यहाँ तक कि वांग तो स्कूल भी छोड़ रहा था। सॉन्ग उसे कह रहा होता है कि तुमने स्कूल नहीं छोड़ना, तुम्हें ग्रेजुएट होना है, जबकि वो तो इनकी बात नहीं सुन रहा होता क्योंकि वो तो इनसे नाराज था। वो कहने लगता है कि तुम लोगों को सिर्फ अपनी पड़ी है, मेरी किसी को भी परवाह नहीं है, जब भी तुम लोग मुझे बुलाते थे मैं तो आ जाता था ना, पर तुम लोग तो नहीं आते मेरे कहने पर। ये सारी बातें सुनाकर जब वांग वहाँ से जाने लगता है तो सॉन्ग उसको दोबारा से रोकने लगता है, जिसे शेन रोक लेता है, कहने लगता है कि अभी रहने दो, अभी उसका मूड नहीं है, वो हमारी एक भी बात नहीं सुनेगा। तो शेन सॉन्ग से कहता है कि मैंने तुम्हें एक जगह पर लेकर जाना, ये कहकर वो जब उसे वहाँ से ले जाता है तो वांग भी पीछे मुड़कर देखता है, पर देखता है कि वहाँ पर तो कोई भी नहीं है, तो वो और भी सैड होकर वहाँ से चला जाता है। अब लिन, शेन और सॉन्ग तीनों इकट्ठे बैठे होते हैं। तीनों इकट्ठे बैठ कर सोचे होते हैं कि उन्हें वांग के लिए क्या करना चाहिए। अब जो सॉन्ग था उसने वांग को सिल्वर शॉप पर बुला लिया था, पर वो तो आगे से सोच रहा होता है कि पता नहीं वांग आएगा या नहीं आएगा। शन कहता है कि उसके लिए सिल्वर शॉप बहुत इंपॉर्टेंट है, देखना वो आएगा।
इधर हमें सॉन्ग दिखाया जाता है जो दूसरी जगह पर शिफ्ट हुआ था, उसके साथ उसकी हेल्प शॉ भी कर रही होती है। अब वो दोनों जब सामान वगैरह पहुंचा देते हैं तो शाह उसका सामान रखने में भी उसकी हेल्प कर रही होती है। तभी सॉन्ग शाह को हक कर लेता है, कहने लगता है कि फ्यूचर में मैं तुम्हारे लिए बहुत कुछ करूंगा जो मुझसे हुआ। शाह उसकी बातों को सुनने के बाद कहती है कि हम गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है ना, मुझे पता है और तुम पर यकीन है, इसलिए जो भी डिफिकल्टीज लाइफ में आएगी वो हम साथ में मिलकर उनका सामना करेंगे। इतने में शाह को जब कॉल आती है तो वो कॉल सुनने के लिए बाहर चली जाती है। कॉल पर कोई और नहीं बल्कि जहाँ पर ये जॉब करती होती है उसका ही मैनेजर इसको कॉल कर रहा था और कह रहा था कि तुम आज क्यों नहीं आए, तो वो कहती है कि आज तो वीकेंड है। तो वो कहता है कि अच्छा पहले तुम बहुत अच्छा काम करती हो जो वीकेंड पर भी तुम छुट्टी करके बैठ गई। शाह कहती है कि अब मुझे एक तो छुट्टी मिलनी चाहिए, पर वो तो उल्टा शाह को ही काफी ज्यादा डांट देते हैं कि अभी की अभी जॉब पर आओ। अब शाह भी अंदर जाकर सॉन्ग से कहने लगती है कि मुझे जॉब पर जाना है, वहाँ पर एक काम आ गया तो मैं जाऊँ। सॉन्ग कहता है कि मैं तुम्हें छोड़ आता हूँ, पर वो कहती है कि मैं खुद चली जाऊंगी। ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है। अब शाह जो अपनी जॉब से भी वापस आ गई थी, पर वापस आने के बाद वो इतना रो रही होती है क्योंकि वो अपनी जॉब से बिल्कुल तंग आ चुकी थी। इधर शैन और सॉन्ग दिखाए जाते हैं जो सामान वगैरह लेकर अपनी शॉप पे पहुंच जाते हैं। वहाँ पहुंचकर वो देखते हैं कि वहाँ पर तो कुछ भी रखने की जगह नहीं है। तो शैन कहने लगता है कि लगता है हमें इस जगह को पहले साफ करना होगा। अब दोनों ही काम पर लग जाते हैं। काम करने के बाद वो खाने वाली चीजों को भी टेबल पर रखते हैं जैसे वो पहले रखा करते थे। इतने में वांग दिखाया जाता है जो सिल्वर शॉप के बाहर पहुंच गया था। अब वो भी अंदर इनके साथ आकर बैठ जाता है, पर अभी भी इनको नहीं बुला रहा होता। पर अभी वांग इतना गुस्से में नहीं था, इसलिए सॉन्ग उसे समझाने लगता है कि तुमने पढ़ना है। और फिर वांग भी उसकी बात समझ जाता है। तीनों बैठकर बातें करने लगते हैं, काफी हंसी मजाक भी कर रहे होते हैं। इतने में लिन आ जाती है। लिन उनकी आवाजें सुनकर डोर पर ही खड़ी हो जाती है। उनकी इतने मजे मजे की बातें सुनने के बाद वो भी हंसते हुए इनकी शॉप में आ जाती है। जैसे ही वो शॉप में आती है तो सॉन्ग शैन को बताने लगता है कि लिन आ गई। शैन भी खड़े होकर उसको देखने लगता है, बिल्कुल सेम वैसे ही देख रहा था जैसे शैन ने पहली बार लिन को देखा था। अब इस खाने पीने के बाद दोनों साथ में बाहर बैठ जाते हैं। लिन तो कह रही होती है कि टाइम का पता नहीं चला, ऐसे लगता है कि मैं पहली बार ही आई हूँ और वो भी अपनी ब्रेसलेट ठीक करवाने के लिए। और शैन भी कहता है कि हाँ टाइम बहुत जल्दी गुजर रहा है। इसी तरह की मेमोरीज को दोनों बैठकर याद करने लगते हैं। और फिर दिखाया जाता है कि इनकी यूनिवर्सिटी एंड हो चुकी थी, पर अभी ग्रेजुएशन पार्टी बाकी थी, पर उससे पहले ही सभी यहाँ से अपना सामान वगैरह लेकर जा रही होती हैं। एक फ्रेंड तो जॉब करने के लिए जा रही थी तो लिन से पूछने लगती कि क्या तुम ग्रेजुएशन सेरेमनी में आओगे, तो वो कहती है कि हाँ, उसके बारे में मैंने पहले से ही बात कर ली है। अब तीनों अपना रूम छोड़कर चली जाती है और काफी सैड भी थी। शैन दिखाया जाता है जो एक जगह पर लेक्चर लेने के लिए आया होता है, वहीं पर उसकी सीनियर सिस्टर भी होती है जो उसको बुलाकर कहने लगती है कि लिन को एक इतनी अच्छी जगह से अपॉर्चुनिटी मिली है, पर मैं तो उसको कांग्रेचुलेशन कहना ही भूल गई हूँ और पता नहीं वो मिलती भी नहीं है, कहाँ पर है। अब शैन तो ये बात सुनने के बाद बिल्कुल चुप हो जाता है क्योंकि लिन ने उसे कुछ भी जॉब के बारे में नहीं बताया था। वो डॉम में लिन से मिलने के लिए आता है और लिन उसे पूछी होती है कि तुम भी यहाँ से जा रहे हो, मैं भी जा रही हूँ, क्या तुम ग्रेजुएशन पार्टी में आओगे? तो वो कहता है कि हाँ मैं आऊंगा। और फिर वो लिन को हग कर लेता। लिन उसे कहने लगती है कि क्या हुआ, आज तुम थोड़े वियर्ड लग रहे हो। तो वो कहने लगता है कि बस मैं हग करना चाहता हूँ। तो लिन भी उसको हग कर लेती है। अब इसके बाद लिन को शन अपने घर पर ले आता है वहाँ उसके घर पर आने के बाद लिन कहने लगती है कि यहाँ पर मुझे किसी चीज की कमी लग रही है और वैसे ही वो दोनों एक साथ वाली पिक्स वहाँ पर रख देते हैं। पूरे घर को सेट और बेडशीट को सेट करने के बाद उसी बेड पर दोनों साथ में लेट जाते हैं। एक दूसरे की तरफ देख रहे होते हैं तो शैन लिन को किस करने वाला होता है। इतने में लिन का पेट भूख से बोलने लगता है, जिसे सुनकर दोनों ही एक दूसरे को देखकर काफी हंस रहे होते हैं। फिर शैन लिन के लिए जब खाना बना रहा होता है तो लिन उसको इस तरह देखकर उसकी वीडियो बनाने लगती है। इसी तरह का इनका हंसी मजाक चल ही रहा होता है। तो इतने में लिन को एक कॉल आती है, वही उस कंपनी की तरफ से जहाँ से लिन को अपॉर्चुनिटी मिली थी, क्योंकि लिन ने अभी तक उनकी कोई भी बात का आंसर नहीं दिया था, क्योंकि अभी तक ये बात वो डिसाइड ही नहीं कर पाई थी कि उसने क्या करना है। अब शैन ने जो खाना बनाया तो वो खाना बनाने के बाद उसे टेस्ट करवाता है। लिन टेस्ट करके कहती है कि स्वीट ज्यादा है। ये सुनकर शैन कहता है कि अच्छा ऐसी बात है, तो वो भी उसके लिप्स पर किस कर लेता है स्वीट को टेस्ट करने के लिए। पर टेस्ट करने के बाद कहता है कि हाँ स्वीट तो है। और फिर ठीक से उसके लिए खाना ले आता है। दोनों साथ में बैठकर खा रहे होते हैं तो शैन तो बस लिन को ही देखी जा रहा, तो उसे सीनियर सिस्टर की बात याद आती है और उसे सीनियर को मना कर दिया था कि ये बात लिन को ना बताए कि मुझे पता लग गया है। अब शैन उसे घुमाने के लिए अम्यूजियम पार्क लेकर आता है, जहाँ पर जाने के बाद लिन तो काफी खुश होती है। वो फिर से बलून्स वाले गेम को खेलने के लिए जाती है, जहाँ पर उससे एक भी शॉट नहीं लगता। तो शैन कहता है कि लाओ आज मैं तुम्हें सिखाता हूँ। ये कहकर वो लिन को मारना सिखाने लगता है। अब इसके बाद शॉप वाला पूछने लगता है कि बेटा आप क्या करते हो, जिस पर शैन कह देता है कि मैं बस एक आम सा स्टूडेंट हूँ। वो ये बात नहीं बताता कि वो मेडल जीत चुका है और लिन भी उन्हें मना कर देती कि मुझे कोई भी गिफ्ट नहीं चाहिए। ये कहकर वो शैन के साथ जाने लगती है। अब वापस जब शैन लिन को छोड़ने के लिए आता है तो लिन उसे हग कर लेती क्योंकि अब इसके बाद इन्होंने ग्रेजुएशन के दिन मिलना था। और फिर फाइनली लास्ट डे भी आ जाता है ग्रेजुएशन का, जहाँ पर सभी एक साथ पिक्स बना रहे होते हैं। लिन और शैन भी साथ में पिक्स बनाते हैं और सभी लड़के पहले साथ में पिक्स बना रहे होते हैं, फिर लड़कियां साथ में पिक्स बना रही होती हैं। सभी अपनी ग्रेजुएशन को काफी इंजॉय कर रहे थे, यहाँ तक कि वांग भी ग्रेजुएट हो गया था, बट वो सब में सिंगल रह जाता है, बाकी सबके तो कपल बन चुके थे। और यहीं पर हमारे इस Drama की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। आप लोग बताओ आप लोगों को एंडिंग कैसी लगी और स्टोरी कैसी लगी ये भी जरूर बताना। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। Okay bye bye.